Hello everyone, good morning. Start करते हैं 11 दिसंबर से लेकर सेवनटीन्थ ऑफ दिसंबर तक के करंट अफेयर और जितना भी क्वेश्चन है, डेज है, नियुक्तियाँ हैं, उन सब के बारे में हम चर्चा करेंगे। नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ के ऊपर भी चर्चा करेंगे, अवार्ड्स के बारे में बात करेंगे, प्राइस के बारे में बात करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और सबसे पहले डेज के पहले जो बात करेंगे हम वो अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस के बारे में बात करेंगे। इंटरनेशनल माउंटेन डे कब मनाया जाता है? तो 11 दिसंबर को मनाया जाता है। और 2023 के लिए जो थीम डिसाइड करी गई है वो पर्वतीय पारिस्थितिकी तंत्र को पुनर्स्थापित करना। पूरी दुनिया में 15% लोग पर्वतों पर रहते हैं, साथ में 27% का जो भाग है पृथ्वी का वो पर्वतों से ढका हुआ है, यानी इसको माउंटेन कवर करते हैं। यूनिसेफ डे मनाया जाता है हर साल 11 दिसंबर को। ओके, अच्छा, इस बार की थीम क्या है? तो प्रत्येक बच्चे के लिए प्रत्येक अधिकार है, इस थीम के साथ ये मनाया गया। यूनिसेफ एक ऐसा अंतर्राष्ट्रीय संगठन है जो संयुक्त राष्ट्र संघ का भाग है और ये बच्चों के ऊपर विशेष रूप से काम करता है। 11 दिसंबर 1946 के दिन ही संयुक्त राष्ट्र बाल कोष का निर्माण किया गया था संयुक्त राष्ट्र महासभा के द्वारा। ठीक है, और एक तरीके से आपातकालीन कोष है ये, जहाँ पर भी बच्चों के लिए जरूरत है इस कोष के माध्यम से उनकी मदद करी जाती है। बाद में अंतर्राष्ट्रीय और आपातकालीन शब्द हटा दिए गए और यूनिसेफ शब्द बन गया था। स्पेशली महिलाओं के लिए, बच्चों के लिए काम करता है। अंतर्राष्ट्रीय तटस्थता दिवस कब मनाया जाता है? तो 12 दिसंबर को मनाया जाता है। इसके बाद सार्वभौमिक स्वास्थ्य कवरेज दिवस कब मनाते हैं? यूनिवर्सल हेल्थ कवरेज डे कब मनाया जाता है? तो 12 दिसंबर को मनाया जाता है। इस बार की थीम क्या थी 2023 की? तो सभी के लिए स्वास्थ्य कार्रवाई का समय। नेक्स्ट हम बात करेंगे राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस, यानी कि भारत का नेशनल एनर्जी कंजर्वेशन डे कब मनाया जाता है? तो 14 दिसंबर को मनाया जाता है। और इस उपलक्ष्य में 14 दिसंबर के दिन ही नई दिल्ली में जो विज्ञान भवन है वहां पर हमारे देश के राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा कई सारे पुरस्कारों का वितरण किया गया था। ओके, नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे विजय दिवस के बारे में, जिसको 16 दिसंबर को मनाया जाता है। इसी इस दिन जो बांग्लादेश है उसका स्वतंत्रता दिवस भी मनाया जाता है, क्योंकि इसी दिन बांग्लादेश आजाद हुआ था, जो पहले पूर्वी पाकिस्तान के रूप में जाना जाता था, यानी पाकिस्तान के चंगुल से आजादी मिली थी। जो मुक्ति वाहिनी सेना थी उसके सामने समर्पण किया था पाकिस्तान की सेना ने। वहां के जो सेना प्रमुख हैं और साथ में जो पंचानवे हजार तिरानवे हजार जो सैनिक थे पाकिस्तान के, उन्होंने आत्मसमर्पण कर दिया था और उसके बाद ही स्वतंत्रता मिली थी पूर्वी बांग्ला पूर्वी पाकिस्तान को, जो आज के बांग्लादेश के रूप में जाना जाता है। ये घटना है 1971 की। ओके, क्लियर। तो विजय दिवस हम कब मनाते हैं? तो 16 दिसंबर को मनाते हैं।
नेक्स्ट हम बात करेंगे यौन कर्मियों के खिलाफ हिंसा समाप्त करने के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया जाता है? तो 17 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट हम बात करेंगे क्वेश्चंस के ऊपर। तो क्वेश्चन नंबर फ़र्स्ट हमारे सामने क्या है? जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक में भारत की वर्तमान रैंकिंग क्या है? यानी कि जो जलवायु परिवर्तन का प्रदर्शन सूचकांक है, उसमें भारत की रैंकिंग पूछी जा रही है यहाँ पर। तो इस समय भारत की रैंकिंग है सात। क्या है? रैंकिंग भारत की सात। पहले आठवीं रैंक, रैंकिंग पर भारत आता था, लेकिन अब जो है भारत सातवें रैंक पर आ गया है। तिरसठ देशों के बीच में ये रैंकिंग निकाली गई। आसियान महिला शांति रक्षकों के लिए भारतीय सेना ने किस अभ्यास का आयोजन किया है? ओके तो देखो, आसियान महिला शांति रक्षकों के बारे में बात हो रही है। आसियान क्या है? तो दक्षिण पूर्वी एशियाई देशों का संगठन है आसियान। इसके लिए जो भारतीय सेना है, उसने चार से लेकर आठ दिसंबर के बीच में एक अभ्यास का आयोजन किया। इस अभ्यास का नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो इस अभ्यास का नाम है टेबल टॉप अभ्यास। क्या नाम है? टेबल टॉप अभ्यास। इस बात को ध्यान में रख लेंगे। कौन सी भारतीय कंपनी दुनिया की तीसरी सबसे वैल्यूएबल टोबैको कंपनी बन गई है? दुनिया की तीसरी सबसे वैल्यूएबल टोबैको कंपनी का नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है तो ये है आईटीसी लिमिटेड। आईटीसी मतलब इंडिया टोबैको कंपनी के बारे में बात हो रही है, ओके? आइए नेक्स्ट चर्चा। चार दिवसीय विश्व निवेश सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया है? यानी कि four day world investment summit organise करी गई है। ये कहाँ पर ऑर्गेनाइज करी गई है? तो दिल्ली में ऑर्गेनाइज करी गई है। साथ में आपको बता दूँ कि 11 दिसंबर को इसको स्टार्ट कर दिया गया था और ये इस तरीके का 28वें नंबर का सम्मेलन है जो अभी तक हो, हो गया है, ठीक है। रामनाथ कोविंद के द्वारा पीएम मोदी पर आधारित किस पुस्तक का विमोचन किया गया है? तो देखो, रामनाथ कोविंद हमारे देश के पूर्व राष्ट्रपति रहे हैं। इनके द्वारा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के ऊपर लिखी गई एक बुक बुक का विमोचन किया गया है, उसका नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो इस बुक का नाम है नए भारत का सामदेव। क्या नाम है? नए भारत का सामदेव। क्लियर? आइए नेक्स्ट बात करते हैं। तो देखो, पीएम मोदी के ऊपर जितनी भी पुस्तकें लिखी गई हैं, राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर लिखी गई हैं, वो सारी लिस्टिंग दी गई है यहाँ पर, तो आप पढ़ सकते हैं, नोट्स भी बना सकते हैं। नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे भारतीय नौसेना के द्वारा अभ्यास प्रस्थान वर्ष में कितनी बार आयोजित किया गया है। तो देखो, भारतीय नौसेना के द्वारा आयोजित किया जाता है, अभ्यास का नाम है प्रस्थान, और इसको पूरे साल में दो बार आयोजित किया जाता है। कब आयोजित किया जाता है? तो पूरे साल में दो बार आयोजित किया जाता है, इस बात को समझ लेंगे। और ये कहाँ पर अभी संपन्न हुआ है? तो मुंबई जो तट है वहां पर इस, इसको संपन्न किया गया है भारतीय नौसेना के द्वारा। नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे नीति आयोग की पहली डेल्टा रैंकिंग में किसको शीर्ष स्थान दिया गया है। तो डेल्टा रैंकिंग है जिसमें ये जो ब्लॉक है इसको रैंकिंग दी गई है और शीर्ष रैंकिंग दी गई है नीति आयोग के द्वारा। नीति आयोग यानी जिसको हम थिंक टैंक टैंक भी कहते हैं भारत का। तो इसका नाम क्या है? तो तिरियानी ब्लॉक है। अब तिरियानी ब्लॉक कहाँ का है? तो ये जो तेलंगाना हमारा स्टेट है वहां का एक ब्लॉक है जिसका नाम है तिरियानी ब्लॉक। इसको नीति आयोग के द्वारा पहली डेल्टा रैंकिंग दे दी गई है।
साथ में हमें ये बात पता होना चाहिए कि एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम के तहत ही इसे शीर्ष स्थान दिया गया है। ओके, अच्छा ये किस डिस्ट्रिक्ट में आता है तेलंगाना के? तो कुमरुम भीम आसिफाबाद जिले में ये आता है। क्लियर? आइए नेक्स्ट चर्चा करेंगे आकांक्षी ब्लॉक कार्यक्रम, जिसको हम एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम कहते हैं, जिसको स्टार्ट किया गया था पिछले साल 7 जनवरी 2023 में। और इसका प्रमुख उद्देश्य ही यही था कि वो ब्लॉक्स जो बहुत ज़्यादा पिछड़े हुए हैं, जिनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट की, डेवलपमेंट की ज़रूरत है, उन ब्लॉक्स के ऊपर हमारा देश ध्यान देगा, हमारी सरकार ध्यान देगी। इसी बात को ध्यान में रखते हुए एस्पिरेशनल ब्लॉक प्रोग्राम लाया गया था 7 जनवरी 2023 को भारत सरकार के द्वारा। और इसमें आप देखेंगे तो पूर्व हमारे जितने भी सेंट्रल मिनिस्ट्रीज हैं उसमें से 11 मिनिस्ट्रीज मिलकर काम करती हैं, यानी कि 11 मंत्रालयों के द्वारा इस प्रोग्राम को चलाया जाता है। क्लियर? आइए नेक्स्ट चर्चा करेंगे आईसीसी के नवंबर 2023 के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ किसे चुना गया है। हम सबको अच्छे से पता है कि आईसीसी के द्वारा हर मंथ के लिए प्लेयर ऑफ द मंथ चुना जाता है, फीमेल और मेल दोनों वर्जन में। तो ट्रेविस हेड और नाहिदा अख्तर, इन दोनों को चुना गया है। ट्रेविस हेड ऑस्ट्रेलिया से बिलोंग करते हैं और नाहिदा अख्तर बांग्लादेश से बिलोंग करती हैं, इस बात को समझ लेंगे। नेक्स्ट हम चर्चा करेंगे कबीर बेदी को इटली के किस सम्मान से नवाजा गया है। तो कबीर बेदी है स्क्रीन पर जिसे आप देख रहे हैं, इनको इटली के सम्मान से नवाजा गया है, उसका नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो इस सम्मान का नाम है द ऑर्डर ऑफ मेरिट। क्या नाम है? The order of merit. तैतीसवां व्यास सम्मान किसको प्रदान किया जाएगा? व्यास सम्मान के बारे में जानकारी ले लेते हैं पहले तो। उन्नीस सौ इक्यानवे से व्यास सम्मान दिया जा रहा है, के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा दिया जाता है। और व्यास सम्मान के बारे में बात करते हुए तैंतीसवां व्यास सम्मान इस बार दिया जाएगा पुष्पा भारती को। इनका एक संस्मरण है जिसके लिए दिया जाएगा और इस संस्मरण का नाम है यादें यादें और यादें। 2016 की ये कृति है, लेकिन अभी इसको व्यास सम्मान दिया जाएगा के के बिरला फाउंडेशन के द्वारा। क्लियर? अच्छा, इसमें इन्होंने क्या लिखा है? तो इसमें इन्होंने जो विभिन्न साहित्यकार हैं उनसे जुड़े हुए संस्मरण लिखे हैं, उनसे उनसे जुड़े हुए जो तथ्य हैं उनके बारे में लिखा है यादें यादें और यादों में। क्लियर? आइए नेक्स्ट बात कर लेते हैं महिलाओं के लिए नारी शक्ति बचत खाता किसके द्वारा लॉन्च किया गया है। तो नारी शक्ति बचत खाता महिलाओं के लिए लॉन्च किया गया है और ये लॉन्च किया गया है Bank ऑफ इंडिया के द्वारा। इसका मोटिव ये है कि महिलाओं को सशक्त बनाने के लिए 18 साल से अधिक आयु की जो महिलाएं हैं उनके लिए ये बचत खाता लेकर आया गया है। नेक्स्ट बात करेंगे भारत वियतनाम की सेनाओं के संयुक्त सैन्य अभ्यास का क्या नाम है। अच्छा देखो, ये जो संयुक्त सैन्य अभ्यास है भारत और वियतनाम के बीच में होता है और इसका नाम है विनबैक्स, विनबैक्स तेईस। क्या नाम है? विनबैक्स तेईस। और 2018 से भारत और वियतनाम के बीच में ये हो रहा है। क्लियर? आइए चर्चा करेंगे कर कर्मवीर चक्र पदक 2023 से किस भारतीय वैज्ञानिक को सम्मानित किया गया है? तो स्क्रीन पर जिसे आप देख रहे हैं, इस वैज्ञानिक का नाम है डॉक्टर हेमा चंद्रन रवि कुमार और इनको भौतिकी और जैव विज्ञान के क्षेत्र में इन्होंने जो काम किया, शोध का काम किया, उसकी वजह से ये पुरस्कार इन्हें प्रदान किया गया है। किस देश ने विश्व के पहले चौथी पीढ़ी के परमाणु रिएक्टर को चालू कर दिया है? चौथे पीढ़ी का परमाणु रिएक्टर बना लिया गया है चाइना के द्वारा। तो याद रखेंगे, चाइना ने ये काम कर लिया है। नेक्स्ट हम बात करेंगे संयुक्त राष्ट्र जलवायु वार्ता 2024 में किस जगह आयोजित होगी, यानी संयुक्त राष्ट्र जलवायु वार्ता 2024 कहाँ पर आयोजित करी जाएगी? तो यह आयोजित करी जाएगी अजरबैजान के बाकू में। अजरबैजान की राजधानी क्या है? बाकू। वहां पर इसको आयोजित करी जाएगी। और एक चीज और मैं आपको बता दूं कि अजरबैजान और आर्मेनिया के बीच में जो जो विवाद चल रहा था, उस बात को ध्यान में रखते हुए ही संयुक्त राष्ट्र जलवायु वार्ता वहां पर आयोजित करी जा रही है। पूनावाला हाउसिंग फाइनेंस का नाम बदल दिया जाएगा और इसका नाम बदलकर अब क्या कर दिया जाएगा पूछा जा रहा है। तो पूनावाला हाउसिंग फाइनेंस का नाम बदलकर गृहम हाउसिंग फाइनेंस कर दिया जाएगा। गृहम हाउसिंग फाइनेंस कर दिया जाएगा। नेक्स्ट बात कर लेंगे हम 10 वर्षों के बाद संयुक्त राष्ट्र शांति मिशन आधिकारिक तौर पर कहाँ पर समाप्त हुआ है, यानी कि 10 साल से यहाँ पर संयुक्त राष्ट्र की जो शांति सैनिक थे यहाँ पर शांति मिशन चला रहे थे, शांति को बरकरार रखने के लिए काम कर रहे थे। इस देश का नाम यहाँ पर पूछा जा रहा है तो ये है माली। किस देश का नाम क्या है? माली। आइए नेक्स्ट चर्चा करेंगे। Padmapani life time achievement award किस कलाकार को दिया गया है? तो यह है जावेद अख्तर जी। जावेद अख्तर जी एक राइटर हैं, संवाद लेखक हैं और एक शायरी लिखते हैं, गीत लिखते हैं, कविताएं लिखते हैं। इनको Padmapani life time achievement award दिया जाएगा। जावेद अख्तर इनका नाम है और किसके द्वारा दिया जाएगा? तो अजंता अलोरा, अजंता एलोरा जो फिल्म फेस्टिवल होगा उसके दौरान इनको ये पुरस्कार दिया जाएगा। नेक्स्ट बात करेंगे चीन के, चीन ने इजिप्ट के साथ मिलकर कौन सी सैटेलाइट लॉन्च करी है? तो देखो चाइना ने, अफ्रीकी देश है इजिप्ट, इसके साथ मिलकर सैटेलाइट लॉन्च करी है और गोबी में, जो इजिप्ट का गोबी है वहां से इसको लॉन्च किया गया इस सैटेलाइट को। इसका नाम क्या है? तो मिस्र सैट टू। क्या नाम है? मिस्र सैट टू। क्लियर? अच्छा, गोबी मरुस्थल का जो जिकुआन सैटेलाइट लॉन्च सेंटर है वहां से इसको लॉन्च किया गया है और ये एक रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट है, इस बात को भी ध्यान में रख। अर्जुन पुरस्कार और खेल रत्न पुरस्कार के लिए किसे नामांकित किया गया है? अभी इनका नाम नॉमिनेट किया गया है, इस बात को समझ लेंगे। तो बीसीसीआई ने अर्जुन पुरस्कार के लिए नॉमिनेट किया है मोहम्मद शमी को। वर्ल्ड कप अभी खत्म हुआ है और हमने देखा कि किस बेहतरीन तरीके से इन्होंने गेंदबाजी करी और भारत को सेकेंड रैंक प्रदान करवाई वर्ल्ड कप में। खेल रत्न पुरस्कार यानी मेजर ध्यानचंद्र खेल रत्न पुरस्कार के बारे में यहाँ पर बात हो रही है, इस बात को समझ लेंगे। तो बैडमिंटन जोड़ी है सात्विक और चिराग की, इनका नाम नामांकित किया गया है।
सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। ओके, क्लियर। नेक्स्ट बात कर लेते हैं, भारतीय नौसेना अकादमी ने इटली ने कौन सा कप जीता है? भारतीय नौसेना अकादमी में इटली ने कौन सा कप जीता है यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो एडमिरल कप 2023, एडमिरल कप 2023 ये इटली ने जीत लिया है। नेक्स्ट चर्चा करेंगे एयर इंडिया के क्रू मेंबर्स के लिए नई ड्रेस किसके द्वारा डिजाइन करी गई है। तो आप देखेंगे एयर इंडिया के जो क्रू मेंबर्स हैं उनके जो ड्रेस है वो इस तरीके की हो जाएगी, इस कलर की हो जाएगी, पर्पल और पिंक का शेड है ये, और ये डिजाइन किया गया है मनीष मल्होत्रा के द्वारा। किसके द्वारा? तो मनीष मल्होत्रा के द्वारा। नेक्स्ट बात करेंगे U W W rising star of the year किसे दिया गया है? तो U W W rising star of the year दिया गया है अंतिम पंघाल को। किसे दिया गया है? अंतिम पंघाल को। यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग के बारे में बात हो रही है। ये तिरपन किलोग्राम वर्ग में 19 वर्षीय डायनामो के रूप में इनको हम समझ सकते हैं। यानी तिरपन किलो जो भार वर्ग है उसमें उसमें भार उठाने का काम करती हैं ये, और ये 19 वर्षीय हैं और इनको यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग में rising star of the year के लिए चुना गया है। इनका नाम है अंतिम पंघाल। नेक्स्ट बात करेंगे सबसे बड़ी पठन गतिविधि के लिए कहाँ पर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया गया है। तो देखो सबसे बड़ी जो पठन गतिविधि है, एक्टिविटी है, इसमें सबसे पहले नाम था चाइना का, और अब चाइना की जगह ये नाम किसके पास हो गया है? तो ये भारत के पास चला गया है, क्योंकि ये रिकॉर्ड बना दिया है पुणे ने। किसने बना दिया है? पुणे ने ये रिकॉर्ड बना दिया है। और तीन हजार छाछठ माता पिता अपने बच्चों के साथ इस ये जो पठन कार्यक्रम है इसमें शामिल हुए थे। क्लियर? और चौदह दिसंबर की ये बात है। नेक्स्ट बात करेंगे क्रिकेटर महेंद्र सिंह धोनी की किस नंबर की जर्सी को रिटायर कर दिया गया, यानी अब ये जर्सी कोई पहनेगा ही नहीं, ये महेंद्र सिंह धोनी के सम्मान में बीसीसीआई के द्वारा किया गया है। महेंद्र सिंह धोनी जिस नंबर की जर्सी पहनते थे, हम सबको पता भी होगा, सात नंबर की जर्सी ये पहनते थे और अब सात नंबर की जर्सी को रिटायर कर दिया गया है। इसी तरीके से सचिन तेंदुलकर की जो नंबर दस की जर्सी थी उसको भी रिटायर कर दिया गया था उनके सम्मान में बीसीसीआई के द्वारा। ओके, क्लियर। आइए नेक्स्ट बात करेंगे एयरपोर्ट की, किस एयरपोर्ट को डीजीसीए से लाइसेंस मिल गया है? डीजीसीए के द्वारा लाइसेंस मिल गया है अयोध्या एयरपोर्ट को, है ना। और 6 जनवरी को पहली बार अयोध्या से दिल्ली जो हवाई सर्विस है वो स्टार्ट कर दी जाएगी और डीजीसीए से इस एयरपोर्ट को लाइसेंस दे दिया गया है। अच्छा, इस एयरपोर्ट का नाम क्या है? तो इस एयरपोर्ट का नाम है मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। क्या नाम है? मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। क्लियर। तीन सौ तीन सौ पचास करोड़ रुपए की लागत आएगी। सबसे पहले दिल्ली से इसका कनेक्शन किया जाएगा, इसके बाद जो हवाई सेवा है दिल्ली से स्टार्ट की जाएगी अयोध्या की, उसके बाद अयोध्या से अहमदाबाद के लिए जो हवाई जहाज की सुविधाएं हैं वो उपलब्ध कराई जाएंगी। क्लियर। अहमदाबाद के लिए 11 जनवरी से स्टार्ट होगी और दिल्ली से दिल्ली के लिए 6 जनवरी से स्टार्ट कर दी जाएगी।
मिस इंडिया यूएसए 2023 किसे चुना गया है? तो मिस इंडिया यूएसए 2023 चुना गया है रिजुल मैनी को। क्लियर? अच्छा, ये भारतीय मूल की हैं जो मिशिगन मेडिकल कॉलेज है वहां पर पढ़ रही हैं और भारत के बाहर ये अपने तरीके की ऐसी प्रतियोगिता है जो इतने लंबे समय तक भारत के लिए प्रतियोगिता होती है और भारत के बाहर होती है। और अभी इसका किस नंबर का संस्करण था? तो ये इकतालीसवें नंबर का संस्करण था। मिस इंडिया यूएस 2023 के बारे में बात यहाँ पर हो रही है। पृथ्वी पर सबसे गहरी लैब किसके द्वारा लॉन्च की गई है? पृथ्वी पर सबसे गहरी जो लैब है वो लॉन्च करी गई है चाइना के द्वारा। अच्छा, कितने मीटर की गहराई है ये? तो 2400 मीटर की गहराई है। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे पीएम मोदी ने नवनिर्मित डायमंड एक्सचेंज का उद्घाटन कहाँ पर किया है? तो नवनिर्मित डायमंड है यानी कि ये ऑफिस है और सबसे बड़ा ऑफिस है पूरी दुनिया का और इसका उद्घाटन कर दिया गया है सूरत में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। ओके, तो याद रख लेंगे सड़सठ सड़सठ लाख वर्ग फुट में फैला हुआ है और दुनिया का सबसे बड़ा ऑफिस है ये और लगभग 4500 से अधिक हीरा व्यापार कार्यालय इसमें हमें देखने को मिल जाएंगे। क्लियर? इस सेशन में इतना ही। आई होप कि सारे क्वेश्चन आपने अच्छे से समझ लिए होंगे। वीकली हम लेकर आ रहे हैं, लेकिन जल्द ही हम जैसा कि डेली लेकर आते हैं वैसे ही स्टार्ट करेंगे। इस हफ्ते का भी वीक में करके खत्म कर देंगे और उसके बाद हम डेली करंट अफेयर की क्लास जैसा हम रेगुलर करते हैं वैसे ही अपनी क्लास को स्टार्ट कर देंगे नेक्स्ट वीक से। तो चलिए फिर कल मिलेंगे, तब तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय। खूब खुश रहना है, मेहनत करते रहना है, जीवन में आगे बढ़ते रहना है और जो आप पर भरोसा करे उसके साथ हमेशा बने रहना है। Take care, bye bye.